दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel target with Ajay sir में। मैं गौरव कुशवाहा आज आपके लिए 28 जून 2020 के मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आया हूं, जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रह सकते हैं। आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नोटिफिकेशन डेली आपके पास जाए और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो के अंत तक हमेशा बने रहें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन होगा हमारा, हाल ही में सूक्ष्म लघु और मध्यम आकार के उद्यम दिवस कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हाल ही में 27 जून को सूक्ष्म लघु और मध्यम आकार के उद्यम दिवस मनाया गया। ठीक है, 27 जून 2020 को संपूर्ण विश्व में सूक्ष्म लघु एवं मध्यम आकार के उद्यमों का दिवस मनाया गया है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र आम सभा ने 6 अप्रैल 2017 को आयोजित अपने 74वें पूर्ण अधिवेशन में सतत विकास लक्ष्यों को अर्जित करने तथा सभी के लिए नवोन्मेष एवं स्थायी कार्य को बढ़ावा देने में एमएसएमई के महत्व को स्वीकार करते हुए प्रतिवर्ष 27 जून को इस दिवस को मनाने की घोषणा की थी। ठीक है, वे उद्यम जो आमतौर पे 250 से कम लोगों को रोजगार देते हैं, विश्व भर की अर्थव्यवस्थाओं की रीढ़ हैं और विकासशील देश में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, international council for small businessman business यानी कि आईसीएसबी के आंकड़ों के अनुसार औपचारिक और अनौपचारिक सूक्ष्म लघु एवं मध्यम आकार के उद्यमों को का कुल रोजगार सृजन में 70% और जीडीपी में 50% का योगदान है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन होगा आज का हमारा, वित्तीय कार्रवाई कार्यबल यानी कि एफएटीएफ ने किस देश को ग्रे सूची में बनाए रखने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पाकिस्तान को एफएटीएफ ने ग्रे सूची में बनाए रखने की घोषणा की है। ठीक है, पाकिस्तान को देश के में आतंकवादियों पर मुकदमा चलाने और दंडित करने में विफल होने के लिए विश्व भर में आतंकवादी वित्त पोषण पर निगरानी रखने वाले वित्तीय कार्रवाई कार्यबल यानी कि एफएटीएफ ने ग्रे सूची में रखने की घोषणा की है। तो यहाँ पे बात हुआ दोस्तों एफएटीएफ के, तो आज जानते हैं इसके बारे में। इसका फुल फॉर्म होता है फाइनेंशियल एक्शन टैक्स फोर्स, ठीक है। और इसे हिंदी में वित्तीय कार्रवाई कार्यबल कहते हैं। और इसका स्थापना हुआ था नाइनटी नाइनटी एटी नाइन में और मुख्यालय है फ्रांस के पेरिस में। अध्यक्ष हैं सियांग सियांगमिन लियू, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का थर्ड क्वेश्चन होगा हमारा, हाल ही में जारी विश्व का सबसे तेज टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में कौन सा देश टॉप पे रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जापान, जो कि हाल ही में जारी विश्व के सबसे तेज टॉप 500 सुपर कंप्यूटरों की लिस्ट में लिस्ट में सबसे टॉप पे रहा है, ठीक है। दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम फुगाकू है और यह जापान का है, ठीक है। टॉप पाँच सौ सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में फुगाकू पहले स्थान पे है और दूसरे स्थान पे है आईबीएम का सुपर कंप्यूटर है और जिसका नाम सुमित है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ नंबर क्वेश्चन होगा आज का हमारा, किस टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2020 यानी कि टी आई एफ एफ के एम्बेसडर्स में शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। प्रियंका चोपड़ा और अनुराग कश्यप को टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल या 2020 में एम्बे एम्बेसडर्स के रूप में शामिल किया गया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन होगा, कौन मेरी लेबोन क्रिकेट क्लब यानी कि एमसीसी के 233 सालों के इतिहास में अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला बन गई हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्लेयर कोनोर, जो कि एमसीसी क्रिकेट क्लब के एमसीसी के 233 सालों के इतिहास में अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला बन गई हैं, ठीक है। और क्लेयर कोनोर जो कि इंग्लैंड की पूर्व कप्तान हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात हो दोस्तों एमसीसी का, तो आइए जानते हैं इसके बारे में। एमसीसी का फुल फॉर्म होता है मेरी लेबोन क्रिकेट क्लब और इसका स्थापना हुआ था सेवेंटी एटी सेवन में और मुख्यालय है यूके के लंदन में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का सिक्स नंबर क्वेश्चन होगा, ड्रोन के जरिए टिड्डी नियंत्रण करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत, जो कि ड्रोन के जरिए टिड्डियों को नियंत्रण करने वाला पहला देश बन गया है। ठीक है, ड्रोन के जरिए कृषि पर हवाई छिड़काव करके टिड्डियों का खात्मा करने वाला भारत विश्व का पहला देश बन गया है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का सेवन नंबर क्वेश्चन होगा हमारा, किसने नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल अभियान शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नीति आयोग ने नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल अभियान शुरू किया है। इस अभियान का उद्देश्य देश में एक उपयुक्त कोविड सुरक्षित व्यवहार विकसित करना है और लोगों को अपनी दिनचर्या के हिस्से के रूप में मास्क पहनने के लिए अनुकूल बनाना है। ठीक है, और इस अभियान का उद्देश्य अनलॉक के इस चरण में चार प्रमुख व्यवहारों पर जोर देता है। पहला जो कि मास्क पहनना, दूसरा सामाजिक दूरी, तीसरा हाथ स्वच्छ करना और चौथा सार्वजनिक स्थानों पर नहीं थूकना। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एट नंबर क्वेश्चन होगा आज का हमारा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ ने भारतीय अर्थव्यवस्था के वित्त वर्ष 2020-21 में कितने प्रतिशत तक गिरने का अनुमान लगाया है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 4.5% जो कि आईएमएफ ने भारतीय अर्थव्यवस्था के वित्त 2021-22 में 4.5% गिरने का अनुमान लगाया है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन होगा आज का हमारा, भारत का कौन सा एयरपोर्ट अपने नए रनवे पर एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम यानी कि ए डब्ल्यू एम एस स्थापित करने वाला बन गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Bengaluru international airport, जो कि अपने नए रनवे पर एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम यानी कि ए डब्ल्यू एम एस स्थापित करने वाला पहला एयरपोर्ट बन गया है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। टेंथ नंबर क्वेश्चन होगा आज का हमारा, पच्चीस छब पच्चीस से छब्बीस जून 2020 को सीआईआई द्वारा किस राज्य में आभासी रक्षा सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गुजरात राज्य में सीआईआई द्वारा आभासी सम्मेलन 2020 को आयोजन 2020 का आयोजन किया गया। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इलेवन नंबर क्वेश्चन होगा, लीगेसी ऑफ द लेजेंड्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विक्रम राज पार्थसारथी, जो कि लीगेसी ऑफ द लेजेंड्स पुस्तक के लेखक हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन होगा आज का हमारा, एशियन वॉइस चैरिटी अवार्ड 2020 में अंतर्राष्ट्रीय मानव मानवतावादी पुरस्कार के विजेता हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जैकलिन फर्नांडिस, जो कि एशियन वॉइस चैरिटी अवार्ड 2020 में अंतर्राष्ट्रीय मानववादी पुरस्कार के विजेता हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्टी नंबर क्वेश्चन होगा आज का हमारा, भारत सरकार ने राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम का नाम बदलकर कर दिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राष्ट्रीय क्षय रोग उन्मूलन, जो कि भारत सरकार ने राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम का नाम बदलकर राष्ट्रीय क्षय रोग उन्मूलन कर दिया है। समाज से क्षय रोग उन्मूलन के उद्देश्य से जनवरी 2020 में नाम बदल दिया गया था। ठीक है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने वार्षिक टीबी रिपोर्ट 2020 एक आभासी प्रतिस्पर्धा के दौरान 24 जून 2020 को जारी की थी। राज्यों को उनकी जनसंख्या के आधार पर बड़े और छोटे राज्यों के रूप में विभाजित किया गया था। ठीक है, बड़े राज्य की श्रेणी में गुजरात सर्वप्रथम प्रदर्शन करने वाले राज्य के रूप में सम्मानित किया गया, जिसके बाद दूसरे स्थान पे आंध्र प्रदेश और तीसरे स्थान पे हिमाचल प्रदेश रहा। ठीक है, और केंद्र शासित प्रदेशों में दादर और नगर हवेली और दमन और दीव को सर्वश्रेष्ठ निर्वहन के रूप में सम्मानित किया गया। ठीक है, चलते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की तरफ। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, चीन आर्मी के खिलाफ किस देश ने अपनी सेना यूरोप से हटाकर एशिया में तैनात करने का फैसला किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अमेरिका की आर्मी ने चीन के खिलाफ अपने आर्मी को यूरोप से हटाकर एशिया में तैनात करने का घोषणा किया है। चीन की एशिया में बढ़ती दादागिरी के खिलाफ अमेरिका ने कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है। ठीक है, पोम्पियो ने कहा है कि हम तय कर, करेंगे कि हमारी तैनाती ऐसी हो कि पीएलएफ का मुकाबला किया जा सके। ठीक है, उन्होंने कहा है कि भारत, मलेशिया, इंडोनेशिया और फिलीपींस जैसे एशियाई देशों को चीन से बढ़ते खतरे को मद्देनजर अमेरिका दुनिया भर में अपने सैनिकों की तैनाती की समीक्षा कर उन्हें इस तरह तैनात कर रहा है कि वे जरूरत पड़ने पे पीपुल्स लिबरेशन आर्मी चीन की सेना का मुकाबला कर सके। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा। इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। इंग्लिश प्रीमियर लीग 2019-20 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना होगा। आशा करते हैं आपको VIDEO अच्छा लगा होगा। यदि आपको VIDEO अच्छा लगा हो तो VIDEO को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको VIDEO कैसा लगा है। आप इस VIDEO का pdf हमारे Telegram group target with AJAY SIR से डाउनलोड कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी इसका pdf डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे channel target with AJAY SIR को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और जितने भी आपके पास स्टडी से रिलेटेड फेसबुक और व्हाट्सअप ग्रुप हैं प्लीज़ उसमें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching, have a good day.